हेलो दोस्तों, तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Sketch Artist kaise bane. तो दोस्तों अगर आपको भी स्केच बनाना अच्छा लगता है, आपको पसंद है ये काम करना और आगे चल के आप स्केचिंग के ही फील्ड में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल्स में बताने वाले हैं कि एक sketch artist kaise बनते हैं, इसके लिए आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए, कौन सा कोर्स करना होता है। इसके साथ साथ यदि आप एक sketch artist बन जाते हैं तो आपको सैलरी कितनी मिलती है और कहां कहां पे आप जॉब कर सकती हैं sketch artist बन के, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें और चैनल पर नए हों तो चैनल को भी subscribe कर लें, क्योंकि ऐसे ही करियर से रिलेटेड वीडियो आपको यहाँ पर मिलती रहती है। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि एक sketch artist क्या होते हैं। दोस्तों अक्सर ऐसा मान लिया जाता है कि एक sketch artist वही होते हैं जो लॉ इन्फॉर्मेशन के लिए स्केच बनाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। दोस्तों असल में sketch artist वो होते हैं जो स्केचिंग टेक्नोलॉजी का यूज़ करके इमेजेस को क्रिएट करते हैं, यानी कि अगर कोई उन्हें हिंट देता है या फिर कोई भी इमेजेस बनाना हो तो स्केच के माध्यम से वो करते हैं। तो ये सारा काम एक sketch artist का ही होता है। दोस्तों अगर आप भी स्केचिंग के फील्ड में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए और कौन सा कोर्स करना होता है, आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं। दोस्तों एक sketch artist बनने के लिए सबसे पहले आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए। ट्वेल्थ आपका किसी भी स्ट्रीम से हो सकता है, यानी कि साइंस, कॉमर्स, आर्ट किसी भी स्ट्रीम से हो सकता है, बट अगर आपका आर्ट स्ट्रीम से रहेगा तो आपको ज़्यादा बेटर रहेगा। इसके बाद आपको अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना होता है। ग्रेजुएशन में आप दो कोर्स कर सकते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एक sketch artist बनने के लिए। दोस्तों ज़्यादातर जो स्टूडेंट sketch artist बनना चाहते हैं वो बीए या फिर बीएफए कोर्स कर लेते हैं, यानी बैचलर ऑफ आर्ट या फिर बैचलर ऑफ फाइन आर्ट। दोस्तों इसमें आपको स्केचिंग का जो होता है, स्केचिंग का कोर्स होता है जिसे आप कर सकते हैं और अपना अपने फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं। इसके साथ साथ आप चाहें तो अपना पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर मास्टर डिग्री भी ले सकती हैं बीएड कोर्स करके। दोस्तों दोस्तों बीएड कोर्स में भी आपको sketch artist का जो होता है वो सब्जेक्ट होता है जिसे आप कर सकते हैं। इसके बाद आपको इंटर्नशिप भी ले सकते हैं, यानी कि किसी भी इंस्टीट्यूट से ज्वाइन होके आप sketch artist की वहाँ पे जो कोर्स होते हैं वो कैसे किया जाता है, क्या-क्या करना होता है, सारी बारीकियों के बारे में आपको इंस्टीट्यूट में से आप वहाँ पे सीख सकते हैं। साल, साल भर या फिर छः महीने की आप वहाँ पे ट्रेनिंग ले सकते हैं, sketch artist के फील्ड में इंटर्नशिप ले सकते हैं। इसके साथ साथ आपको टेक्निकल स्किल्स और फॉर्मल ट्रेनिंग को भी पूरा करना होता है। दोस्तों sketch artist बनने के लिए आपको ये करना अनिवार्य होता है, यानी कि आपको टेक्निकल स्किल्स भी सीखना होगा और फॉर्मल जो ट्रेनिंग होती है Sketch Artist की, वो भी आपको करना होता है। तो ये सारी आपके पास योग्यताएँ होनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं पूरी डिटेल्स में, यानी कि ट्वेल्थ से लेके एक Sketch Artist बनने तक क्या-क्या करना होता है, पूरी डिटेल्स में बात कर लेते हैं। दोस्तों एक Sketch Artist बनने के लिए सबसे पहले ट्वेल्थ पास करें। ट्वेल्थ आप किसी भी स्ट्रीम से पास कर सकते हैं। इसके बाद आपको अपना ग्रेजुएशन करना होता है, ग्रेजुएशन बीए या फिर बीएफए कोर्स करना होता है, जिसमें आपको आपका इंटर्नशिप भी देना होता है। कई कॉलेजेस में आपको डायरेक्ट एडमिशन हो जाता है और कई कॉलेजेस में अगर आप इंडिया के टॉप कॉलेज से या फिर गवर्नमेंट कॉलेज से करना चाहते हैं तो वहाँ पर आपका Entrance Exam भी वहाँ पर आयोजन किया जाता है। दोस्तों जब आप बीए या फिर बीएफए कोर्स को कर रहे हैं तो वहाँ पर Sketch Artist का कोर्स भी होता है, तो उसे ही आपको करना होता है। इसके बाद आपको पोस्ट ग्रेजुएशन करना होता है, इसमें भी आपको Entrance Exam देना पड़ सकता है। इसके बाद आपको इंटर्नशिप लेना होता है किसी भी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करके छः महीने या फिर साल भर का आप Sketch Artist के फील्ड में अपना एंट्रेंस, अपना इंटर्नशिप भी ले सकते हैं। इसके बाद आपको टेक्निकल स्किल्स और फॉर्मल ट्रेनिंग को कंप्लीट करना होता है। इसके लिए भी आपको कई सारे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट हैं, कई सारे टेक्निकल स्किल्स सिखाने वाले इंस्टीट्यूट हैं, वहाँ से जाके आप टेक्निकल स्किल्स सीख सकते हैं, फॉर्मल ट्रेनिंग ले सकते हैं are sketch artist के फील्ड में। इसके बाद जैसे ही आप इन सारे प्रोसेस को क्लियर कर लेते हैं, यानी कि ट्वेल्थ अपना कंप्लीट कर लेते हैं, ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं, इसके बाद इंटर्नशिप वगैरह ले लेते हैं, आप टेक्निकल स्किल्स और फॉर्मल ट्रेनिंग को पूरा कर लेते हैं। इसके बाद अगर आप गवर्नमेंट स्कूल या फिर कॉलेजेस में एक Sketch Artist के तौर पे वहाँ पे एज ए टीचर कार्य करना चाहते हैं तो वहाँ पे जाके समय समय पे इनकी वैकेंसी भी निकाली जाती है Sketch Artist की, तो वहाँ पे आवेदन करके आप वहाँ से एक Sketch Artist किसी भी स्कूल या फिर कॉलेजेस में जाके वहाँ पे पढ़ा सकते हैं, बच्चों को Sketch Artist के बारे में आप बता सकती हैं। दूसरा आपके पास ये है जॉब की कि आप प्राइवेट स्कूल में भी जाके वहाँ पे डायरेक्ट पता करके और वहाँ पे आप बच्चों को सिखा सकते हैं। तीसरा है कि आप अपना खुद का इंस्टीट्यूट खोल सकते हैं, यानी कि Sketch Artist का आप इंस्टीट्यूट खोल के आप लोगों को सिखा सकते हैं Sketch Artist के बारे में। इसके साथ साथ कई सारे जैसे कि पुलिस विभाग में हो गया, सीबीआई या फिर और सभी जो भी गवर्नमेंट विभाग हो गए, वहाँ पे Sketch Artist की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि कोई भी अगर क्राइम हो जाता है और कोई विटनेस है, उसको किसी व्यक्ति का इमेज बनवाना हो गया, तो जैसे जैसे व्यक्ति जो विटनेस होता है वो बताता है तो Sketch Artist उसका इमेज बनाता है, पूरी हूबहू जैसे ही वो बनाता है, उस जैसे जैसे बताता है विक्टिम उसके अनुसार ही Sketch Artist उसका इमेज बनाता है। तो इस फील्ड में भी आप अपना आवेदन करके आप Sketch Artist के बन के वहाँ पे भी कार्य कर सकते हैं। तो कई सारे करियर ऑप्शन निकल के आते हैं Sketch Artist के अगर आप कोर्स को कर लेते हैं तो काफ़ी सारी जॉब अपॉर्चुनिटी आपको निकल के आती है। अब बात कर लेते हैं कि एक Sketch Artist की मंथली सैलरी कितनी होती है। दोस्तों अगर हम बात करें कि Sketch Artist की मंथली सैलरी की, तो यदि आप किसी गवर्नमेंट कॉलेज या फिर गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाते हैं तो वहाँ पे आपकी सैलरी लगभग पच्चीस से चालीस हज़ार रुपये आपकी स्टार्टिंग सैलरी हो सकती है। अगर आप प्राइवेट में किसी पढ़ाते हैं तो वहाँ पे पंद्रह से बीस हज़ार रुपये आपको स्टार्टिंग में मिल सकती है। वहीं अगर आप अपना खुद का इंस्टीट्यूट खोलते हैं तो आप महीने के तीस हज़ार से या फिर आप चालीस हज़ार आपको स्टार्टिंग में मिल जाएगा। अगर आप अच्छा जगह, अच्छा लोकेशन रहेगा आपका इंस्टीट्यूट का, तो आप वहाँ से लगभग मंथली के कुछ समय बाद आप मंथली के लाखों रुपए भी आप अर्न कर सकती हैं एक sketch artist बन के। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने पूरी डिटेल्स में आपको sketch artist के बारे में बता दिया। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।